अलो स्टूड़ेंग्स अज की लेक्चर में हम प्रोटेक्टिव रिले के बारे में studio करेंगे जिसमें आज हम देखेंगे बैलन्स टिप रिले कि उसका कन्स्टॉक्शन कैसा है और कैसे करता है तो सब条есс पहले आप दायाग्रम में देख सकते हो कि जो रीले का वीम रहता है वो फ़लक्रम सपोर्टें रहता है जो प्लंजर है यदर वह आएन के बार हुआ रहता है और यह jy प्लंजर है उसको एक एंड पर रखा जाटा है और जो प्लंजर है उसको solenoid के अंदर रखा जाता है यहां पर आप देख सकते हो यह जो है यह प्लंजर है दूसरा जो बीम का एंटर मिलर रहता है वहां पर स्प्रिंग को कनेक के जाती है अब जब भी नॉर्मल कंडिशन होगी तो उस टाइम पे कोईल में से जो करन्ट फ्लो होता है उसका जो मैक्टिट्यूड है वो कम रहता है और इसकी वज़े से स्प्रिंग का फोर्स और प्लंजर के उपर जो फोर्स लगता है वो दोनों एकवा रहते हैं और इसकी वज़े से बीम है वो होलिसोंटर पॉलिशिशन में ही रहता है और इसकी वज़े से रिले के कॉंटक्स जो रहते हैं वो ऊपन रहते हैं और जब भी फॉर्ट होगा तो कॉल में से जो करन्ट फ्लो होता है वो इंक्रेस होगा कि यहां पर जो यह आपको कॉल दिखाई है पर अब दूसमें से जो करण फ्लो होता है तो करण की वैल्यू इंक्रेस होती है और इसकी वज़े से लंजे पर जो फोस लगता है वो भी इंक्रेस होता है इसकी वज़े से बीम डिफ्लैक्ट्स होता है और कॉंटेक्स क्लोज हो जाते हैं सेम टाइम सर्कीट ब्रेकर ट्रीप हो जाता है क्योंकि यहां पर जो ट्रीप क्वार्ड की जो सर्कीट है वो पूरी कम्प्रेट हो जाती है दूसरा टाइप का जो जो बैल्लैच्ड फीम टाइप डीले रहता है उसमें दो कॉयस रहती है जो हमें डाग्रा में दिखाई गई है यहां पर यह जो कोई है बीच में यह प्लंजर है और आष्पार्ण जो है उसको हम बोलेंगे कोई तो एक कोई रहती है वो ओपरेटिंग कोई रहती है जबकि दूसरी कोई होती है वो रिस्टेर्णिग कोई है यानि कि जो बीम है बीम के दोनों एड हे वहां पर कॉय रखी गई होती है और हर एक एड पर लेंजर को कनेक किया गया होता है एक कोई है उसको हम ऑपरेटिंग कोई बोलेंगे और दूसरी कोई है उसको हम रिस्टेरिंग कोई बोलेंगे जब भी हेल्थी कंडिशन होती है उस टाइम पे कोई में से जो करंट फुलो होता है वो कम रहता है इसके वजह से दोनों कोई की वजजे से जो फूस्प प्रोड्यूस होता है वो एकफ रहता है और बीम जो है और हॉल सौन्ट पोजिशन है रहता है कि और इसके वज़े से जो कॉंटेंटेते हैं वह भी ऊपन कंडिशन में रहते हैं को कि यहां पर दिखाएगे हैं कॉंटेक्स हो जब भी अब फॉल्ट होता है उस तरह पर ऑपरेटिंग कॉल में से जो करण्ट फ्लो होता है वह इंक्रीस होगा और बीम है वह एंटिक्वास डायरेक्शन में टर्न होगा और इस तरह से ट्रिप कोई है वह कंप्लिट हो जाएगी और सकी ब्रिकर है वह ट्रिप हो जागा ओके यानि कि यहां से अगर करण्ट बढ़ रहा है तो इसके उपर फॉर्स बढ़ेगा फॉर्स बढ़ेगा इसकी वज़े से चुब बीम है वह डिफलेक्ट होगा और बीम ड डाउनवर्ड डायरेक्शन में आएगा और इसकी वज़े से ट्रिप कॉंटेक्स है वह क्लोस हो जाएंगे और ट्रिप कोई है वह सर्केट रेकर को सिगनल देदेगी ओके अब यहां पर जो फॉर्स प्रॉडिस हो रहा है अगर हम इसका एक्वेशन देखने जाएं तो अगर हम स्प्रिंग फॉर्स को अगर निकलाक्त कर रहे है तो जो नेट पूस मिलेगा हमें वह किवन आइवन स्क्वेर माइनस के टू आइटू स्क्वेर की जितना मिलेगा अब जब भी रिले ओपरेट होता है कुस्तम पर अगर तोनों फोर्स है जो एक्वाल हो रहा है तो के वन आइवन स्क्वेर इस इकवल टू आइटू स्क्वेर होगा है इपी में आइवन और आइटू सब्जेक्थ जेक्टन आइवन राइटू इस इकवल तो अंडरू टू अफक बाइटो गाइए ज़िए कुछ देख और त्री टाइप्स ओफ बैलंस्ट पीं रिले फर्स्ट वन है करन रिले सेकंड वन है वाल्टेस टाइप बैलन्स पीम रिले और थर्ड वन है इंपिड़न्स टाइप बैलन्सट बिल रिले तो उसमें सबसे पहले है current time balanced beam relay तो यहां पर जो current time balanced beam relay रहता है उसका construction सेम हमने जो देखा कि दो कोई रहती है operating coil और stirring coil और जो beam रहता है उसके दोनों end पे लंचर रखा हुआ होता है और जो current होता है वो दोनों कोई में से flow होता है कि जो current है उसको जो current transformer होता है उसकी सेकंड डिवार नेंग के थ्रिव सप्लाइ किया जाता है और इसके वज़े से हमें यहां पर जो equation मिलेगा वह आई वल्डाइ आई टू इस एक्वल टू पर नरूट ऑफ की टूग कीवन मिलेगा सेकंड में है वाटेटर बैलेंस तो यहां पर जो cause है उसको voltage sources के through accept किया जाता है और जो हमें फोर्स का equation मिलेगा वह मिलेगा वी टू इस एक्वल टू की टू बार सॉरी अंडरूट ऑफ की टू बार की टू बार की वन क्योंकि यहां पर क्या होगा के वन वी वन स्क्वार माइनस की टू वी टू स्क्वार इस एक्व तो इंपिरेंस टाइब बैलास्ट भी रिले रहता है उसके अंदर एक कोई रहती है उसको voltage source की टू एक्साइट किया जाता है जबकि दूसरी कोई रहती है उसको current source की टू एक्साइट किया जाता है तो अब equation हमें मिलने का k1 v square is equal to k2 i square so now v by i is equal to under root of k2 by k1 is equal to impedance z और इसकी वज़े से हम यह जो रिले है उसको impedance रिले की तरह पर यूज़ कर सकते हैं अब अगर हम देखनी चाहिए characteristic of balanced beam relay है तो यह जो रिले है उसको अगर हम larger range के लिए design करने जाए तो वह बहुत difficult है क्योंकि जो force है वह current के square से proposalality में change होता है second one है कि जो रिले है वह बहुत जल्दी action करता है और इसकी वज़े से वह instantaneous type का relay कहा जाता है third one है कि अगर हम reset करन और operating करन का ratio लेते हैं तो उसकी value भी ज्यादा होगी पर फोर्थ वन है कि इस type के जो रिले है उसकी जो VA burden है वह उसका हम कहां पर यूज़ कर रहे है उसके उपर ये डिपेंड करता है तो यहां पर total तीन टाइप की electromagnetic induction टाइप के रिले रहते हैं तो फॉस्ट अफॉर्स अफॉल we are going to study about the principle of operation और उसके बाद हम one by one तीनों रिले के भारे में study करेंगे तो सबसे पहरे जो आप डाग्राम में देख सकते हो जो यह डिस्क है वह अलुमिनियम की डिस्क रहती है और उसको दो इलेक्ट्रो मागनेट के बीच में पाइवर्ट की जाती है तो इसकी वज़े से टोटल दो फ्लक्स प्रॉड्यूस होंगे बट यह जो दोनों फ्लक्स प्रॉड्यूस होंगे दोनों फेस और स्पेस में डिफ्रेंस रहता है अब यहां पर इलेक्ट्रो मागनेट है दो फ्लक्स प्रॉड्यूस हो रहे तो क्या होगा करण्ट इंडूस होंगे यानि कि करण्ट एड़ी करण्ट सा इंडूस है इंदिडिस्क है उसके अंदर एड़े करन्ट इंड्यूस होता है और करन की वज़े से अब दो टॉर्क प्रोडूस होंगे क्योंकि दो फ्लक्स है उसमें से एक फ्लक्स और जो एड़ी करन्स है उन दोनों के बीच में इंटरेक्शन होगा और उसकी वज़े से टॉर्क प्रोडूस होगा इसकी वज़े से ना वह हमें Net-Torque में लेगा और उसकी वज़े से जो डिस्क हो रोटेट होती है कि अगर हम देखते हैं कि एक फ्लक्स जो है Five-Two Flux और दूसरा फ्लक्स है Five-One Flux अगर जो flux phi 2 रहता है यहाँ पर आप देख सकते हो दो flux produce हुए है एक है phi 2 दूसरा है phi 1 तो यहाँ पर जो flux phi 1 है वो phi 2 से बिटा डिग्री जितना आगे रहेगा अगर हम phi 1 को phi 1 and sin omega t से दिखाते है और phi 2 को phi 2 m sin omega t plus theta यहाँ पर हम angle दोनों के बीच का theta ले लेते हैं और phi 2 को अगर हम phi 2 m sin omega t plus theta से दिखाते हैं तो यह दोनों जो flux है वो disk के साथ link होगे और इसकी वज़े से emf e1 and e2 produce होगे और यह जो दोनों emf है वो उसका जो respective flux है उससे 90 degree lag करेगा ओके नव इफ वी राइट डाउन थी एक्वेशन फॉती यह मैं then e1 is proposed not to d5 1 by dt यानि कि जो 5 1 है उसका अगर हम time के respect में differentiation करेंगे तो 5 1 m cos omega t same way for emf e2 is proposed not to d5 2 by dt और अगर हम उसका भी differentiation करेंगे with respect to time then you will get equation 5 2 m cos omega t plus theta अब यहां पर अगर हम जो एडी करन का path है उसका जो inductance है उसको अगर हम neglect कर रहे है तो जो एडी करन्स है वो जो emf है उसके साथ in phase रहेगा यानि कि जो एडी करन्स आइवन है वो emf e1 के साथ in phase रहेगा और जो i2 है वो e2 के साथ in phase रहेगा यहां पर जो एडी करन्स है उसकी डारेक्शन फाइंड आउट करने के लिए हम फ्लैमिंग्स का राइट हैं रूर्यूस करेंगे तो जो आईवन और आईट की डारेक्शन है वो आप डाइगा में देख सकते हो यहां पर हमने फाइंड आउट के हुए है तब आईवन इस प्रोपोजनल तो फाइवन एम कॉस ओमेगा टी और आईटू इस प्रोपोजनल तो फाइटू एम कॉस ओमेगा टी प्लस थेटा तो हमें करन के इक्वेशन भी मिल गए नाउट कैसे प्रोडूस होगा तो फ्लैक्ट यहां पर हमने देखा कि जो करन है वो लिए आइवन एवन के साथ है और आइटू है वो एटू के साथ इनफेश है तो यहां पर जो फ्लक्स फाइवन है और अईवन है कि उन्दोनों की वज़े से टॉर्क प्रॉडिस होगा नहीं क्यूंकि उन्दोनों के इंटरेक्शन से कोई भी ऑने वाला नहीं है और दोनों के बीच में यानए कि फाइवन और आइवन दोनों के बीच में 90 डिग्री का फेस्ट दिस्प्लेश्मेंट है सेम वे जो फाइटू है और करन्ट हाइटू है उन दोनों की इंटरेक्शन से भी कोई भी टॉक प्रोड्यूस नहीं होने वाला है यहां पर जो टॉक प्रोड्यूस होगा वो फ्लक्स फाइवन और करन्ट आइटू और फ्लक्स फाइटू और करन्ट आइवन के इंटरेक्शन से प्रोड्यूस होगा ओके यानि कि जो फ्लक्स फाइवन करन्ट आइटू जबकि फ्लक्स फाइटू और करन्ट आइवन तो अगर हम फ्लक्स का एक्वेशन लिखते हैं तो एक फंट इस प्रोड पोड्य और कि फाइट वेशन प्रोड्य पॉट्ट आइवन तो कर इसको बाद में हम डिप्रेंशेट करते हैं फूट देवेल्यूअफ आइटू यहां पे पुट देवेल्यूफ आइवन धन्यूगा तिट दर फाइटू अम्साइन तो फाइटू sin omega t plus theta phi 1m cos omega t now simplify this equation so you will get phi 1m phi 2m cos omega t plus theta sin omega t and f2 is equal to phi 1m phi 2m sin omega t plus theta dot cos omega t यहां पर फोस की direction find out करने के लिए हम phlemics का left hand rule apply कर सकते है तो दोनों फोस की direction मिलेगी वो हमें एक दूसरे से opposite मिलेगी जिसकी वज़े से जो net torque मिलेगा हमें वो दोनों torque जो होगे उसके difference की जितना हमें मिलेगा so now f is equal to f2 minus f1 so put these two value in the equation so you will get this equation तको equation मिलेगा 5 1 M 5 2 M sin omega t plus theta cos omega t minus cos omega t plus theta dot sin omega t now you compare this equation with your mathematical expression then you will get sin theta यानि ki phi 1 M phi 2 M sin theta so this is the equation of force produced in electromagnetic induction relay तो जो यहां पे 5 1 M 5 2 M मिल रहा है वो sinusoidal जो flux है उसकी आरे में से value दिखाता है जबकि जो net torque produce होगा वो दोनों flux का जो magnitude है और उन जो उन दोनों के बीच में जो face displacement है उसके उपर बड़ डिपेंड करता है अगर जो theta है उसके value 90 degree होती है तो maximum torque produce होगा इस टाइप का जो relay है वो mostly दो flux produce कैसे होते है और उन दोनों के बीच में face displacement कैसे मिलता है उसके उपर डिपेंड करता है now the types of the induction relay तो उसमें total तीन टाइप की induction देले है एक है shaded pool type induction डिस्क रिले second one है what over meter type induction डिस्क रिले और third one है induction cup relay तो सबसे पहले हम देखेंगे shaded pool type induction डिस्क रिले तो shaded pool type induction जो डिस्क रिले है उसमें एक aluminium की डिस्क रहती है जिसको elektromagnet का जो magnetic field होता है उसके अंदर pivot किया जाता है ओके यहां पर आप देख सकते हों यह जो है पूरा elektromagnet है यहां पर क्वाइल को करना किया गया है elektromagnet की बीच में पतली aluminium डिस्क को रखा गया है जो फील्ड पूल है वहां पर एक स्लॉट बनाया गया है और कॉपर शेडिंग बैंड जो रहती है उसको एक पूर्शन पर फिट किया जाता है अब जब भी कॉइल करण्ट कैरी करेगी यानि कि कॉइल में से करण्ट फ्लो होगा तो इसकी वज़े से जो शेडिंग रिंग है उसके अंदर करण्ट इंड्यूस होगा और इसकी वज़े से जो फ्लक्स यहां पर प्रॉडूस होने वारा है तो यहां पर जो फ्लक्स प्रॉडूस होगा जिसको हम बोलेंगे तो जो फ्लक्स फ्लक्स होगा जो में फ्लक्स है उससे लैक करेगा अगर हम यह एंगल बीटा लेते है तो दोनु फ्लक्स जो प्रॉडूस होंगे वह एक दूसरे से बीटा निक्री जितने लैक करेंगे तो जो टॉर्क प्रॉडूस होगा वह हम देंगे पाई गिविंग एक्वेशन टॉर्क इस प्रॉडूस नल टू 5152 साइन बीटा क्योंकि दोनो फ्लक्स के बीच में बीटा जितना एंगल बनेगा तो यहां पर जो फ्लक्स प्रॉडूस होगा वह कॉरंट के जितना ही होगा तो नाव वी पूट दे वैल्यू ओफ एक्वेशन टॉर्क इस प्रॉडूस नल टू आइ स्क्वेशन बीटा तो जो ड्राइविंग टॉर्क है वह करन के स्क्वेशन के हिसाब से चेंज होगा नेक्स्ट वन है वाट अवर मिटर टाइप इंड़क्शन डिस्क रिले तो यह जो रिले है उसका जो कंस्ट्रक्शन है वह इंड़क्शन वाट अवर मिटर की जैसा ही रहेगा और इसकी वज़े से इसको वाट अवर मिटर टाइप इंड़क्शन डिसक रिले कहा जाता है तो यहाँ पर एक E-shape का Electromagnet देख रहे हुआ ओके तो यह जो एक जो Electromagnet है वो E-shape का रहता है जबकि दूसरा जो Electromagnet है वो C-shape का रहता है दोनों जो Electromagnet है वो Laminated किये गए होते हैं दोनों के बीच में एक Aluminum डिसक रहती है उसको Pivot किया जाता है जो डिसक की जो Spinner है उसके उपर Moving Contact को रखा जाता है जो Central Rim रहती है यानि कि जो E-shape का जो Electromagnet है उसकी जो Central Rim है वहाँ पर दो वाइनिंग को वाउन किया जाता है एक को हम बोलेंगे Primary Vining जिसको यहाँ पर Red Color से दिखाया गया है और दूसरी होगी Secondary Vining जो Primary Vining है उसको हम बोलेंगे पी और उसको Alternating Current से एकसाइट किया जाता है जो वाइनिंग है उसके उपर Tappings प्रवाइक की गई होती है और यह जो Tappings है उसको Plug Setting ब्रीज के साथ Connect की गई होती है दूसरी वाइनिंग है जिसको हम बोलेंगे Secondary Vining जो ब्लू करण से आपको दिखाए दे रही है उसको हम ऐसे दिखाएंगे और यह जो फाइनिंग है उसको Lower Electromagnet के साथ Connect किया जाता है अब काम कैसे करेगा तो जब भी प्राइमरी वाइनिंग में से Current Flow होगा उस टाइम पर फ्लॉक्स फाइवन प्रॉड्यूस होगा और इसकी वज़े से EMF इंड्यूस्ट होगा Secondary Vining में अब यह जो वाइनिंग है वो Lower Electromagnet के वाइनिंग के साथ Connect किया है तो इसकी वज़े से क्या होगा कि Current Flow होगा और Alternating Flux 5-2 प्रॉड्यूस होगा और वो प्रॉड्यूस होगा Lower Electromagnet की वज़े से तो जो Flux 5-2 है वो Flux 5-1 से बिटा डिक्री जितना लैक करेगा अब अब Addie Current Induce होगा एडी Current Induce होगा डिस्क के अंदर क्योंकि यहां पर हमें टोटल दो Flux में जहे हैं 5-1 और 5-2 जो 5-2 है वो Lower Electromagnet की वज़े से प्रॉड्यूस होता है जबकि 5-1 है वो Upper Electromagnet के प्राइमरी वाइनिंग की वज़े से प्रॉड्यूस हो रहा है तो यह दोनों Flux के इंटरेक्शन की वज़े से पर जो एडी Current प्रॉड्यूस हो रहा है उसकी वज़े से टॉर्क प्रॉड्यूस होगा वर दोनों की जो डाइरेक्शन है वो Opposite रहेगी और इसकी वज़े से Net टॉर्क प्रॉड्यूस होगा यानि कि नेट टॉर्क अगर हम एक्विशन देखने जाए तो टॉर्क इस प्रॉपोर्शनल टो 5152 साइन बीटा इस टाइप का जो रिले है उसको हम इन्वर्स टाइप का रिले भी कह सकते है क्योंकि जैसे जैसे टाइम की वैल्यू बढ़ती जाती है ऐसे ऐसे करन की वैल्यू डिक्रीस होती जाती है और इसकी वाज़े से इसको इंवर्स टाइप रिले भी कहा जाता है जो operating time है अगर उसको हमें change करना है तो जो spinner पे जो context की जो position है उसको हम change करके operating time जो है वो change कर सकते हैं तो इस इस दे construction working of the water meter type induction relay थर्ड वन है induction cup relay तो induction cup relay में एक कोर होती है जो आपको दिखे रहें बीच में पूरी laminated रहती है जो number of poles रहते है वो दो या चार और उससे भी ज़्यादा हो सकते हैं यहां पर four poles का use किया गया है जो pole है उसके उपर windings को provide किया गया है और चारों जो winding है उसको series में connect किया जाता है जो windings है उसको एसे supply दिया जाता है यहां पर एक cylindrical laminated core है जो हमने mirror में रखा हुआ है यह जो core रहती है वो fixed रहती है और यह जो core है उसकी around aluminum cup रखा जाता है कि जो dark blue color में दिख रहा है वो है aluminum cup यह जो cup है उसके उपर spindle रखा जाता है और जिसको ज्वैर बारिंग के साथ pivot किया गया होता है जो cup है उसके उपर contact को रखा जाता है जो spindle है उसके उपर spiral spring को भी रखा जाता है कि यहां पर एक स्पिंडर की हैप्स कनेक्ट करेंगे हम जो spring है यहां पर वह controlling torque प्रोवाइड करती है अब अब अगर हम इसका working दिखने जाए तो वह कैसे काल करेगा कि जब भी alternating current होगा winding में से तो alternating flux produce होगा यह जो flux produce होगा इसकी वजह से add current induced होता है तो यह जो aluminium कॉप हम नहीं रखा है वहाँ पर add current induced होगा अब जो flux है और जो add current है उन दोनों के interaction के वज़र से दो torque produce होगे और दोनों torque जो है वह एक दूसरे से opposite direction में लगेंगे यहां पर जो flux और जो current का इंटरेक्शन होगा उसके इंदर जो flux एक पोर से जो flux produce होता है वो और जो दूसरा flux होगा उसका current इन दोनों के interaction के वज़र से torque produce होगा ओके जो net torque of produce हो रहा है उसकी वज़र से कॉप है वो deflect होगा और context है वो close हो जाएंगे So, this is the working of the induction cup relay